Hello students, welcome to gseasytech.com digital classroom. मैं हूं आपका ट्यूटर गोपाल शर्मा और आप देख रहे हो YouTube channel GSEasyTechPrime।
इस वीडियो क्लास में आप Receipt Voucher के बारे में सीखेंगे। Receipt Voucher की एंट्री क्रेडिट बिल के अगेंस्ट में किया जाता है। जब प्रोडक्ट किसी डेटर को क्रेडिट में सेल किया जाता है और उससे जब अमाउंट रिसीव होता है तो उसकी एंट्री हम लोग Receipt Voucher में करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हम चलते हैं डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में और यहाँ चलते हैं स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स में, आउटस्टैंडिंग में और रिसीवेबल में। ये रिपोर्ट हमने लास्ट वीडियो में भी आपको दिखाया था और समझाया था कि जब भी आप सेल करते हैं और जिनसे पैसे आपको लेने हैं उनका लिस्ट कहाँ नजर आता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे दो पार्टियों के टोटल अमाउंट हमें नजर आ रहे हैं और इनके द्वारा हमें चेक प्राप्त हुआ है। जैसा कि आप स्क्रीन में देख सकते हैं, एक चेक रंजन जनरल स्टोर के द्वारा प्राप्त हुआ है और दूसरा चेक जो है वो है भूपेश दा स्टोर के द्वारा। अब इस चेक में जितना अमाउंट है वो उनके बदले में है जितना प्रोडक्ट उन्हें सेल किया गया था, अर्थात जो क्रेडिट इनवॉइस जनरेट किए गए थे इनके नाम के बदले में, उनके लिए ये चेक हमें प्राप्त हुआ है। अब इनकी एंट्री हमें Receipt Voucher में करनी होगी। अगर आपको जिन्हें आपने प्रोडक्ट या सर्विसेज सेल कर रखे हैं वो चेक के साथ डिटेल भी भेजते हैं कि किस किस बिल के बदले वो ये चेक इशू कर रहे हैं, तो काफ़ी सहूलियत हो जाती है एंट्री करनी। लेकिन अगर वो ये डिटेल नहीं देते हैं, जैसे कि यहाँ पे डिटेल आप देख सकते हैं कि इस चेक में जितना अमाउंट है वो इन बिल के अगेंस्ट में इशू किया गया है। अगर ये डिटेल आपको नहीं मिलता है तो कोई बात नहीं, जब आपको चेक प्राप्त हो तो आप Tally Prime में जाएं। Tally Prime में जाने के बाद आ जाएं आप सीधा रिसीवेबल वाले रिपोर्ट पे और यहाँ आके आप देख सकते हैं कि किस किस बिल के बदले वो चेक आया हुआ है। जितने अमाउंट तक वो मैच करता है वहां तक की एंट्री आपको Receipt Voucher में पास कर देनी है। जैसे हम इसे लेजर वाइज ले लेते हैं, जिससे हमें ये पता चल जाए कि किस पार्टी को टोटल कितना कितना क्रेडिट किया गया है। जैसे यहाँ भूपेश दास स्टोर को टोटल 4570 का सेल किया गया है और रंजन जनरल स्टोर को चार हजार एक सौ चौहत्तर रुपये का प्रोडक्ट सेल किया गया है। अगर हम आए यहाँ पे चेक में तो 4174 रुपया रंजन जनरल स्टोर ने हमें भेजा है। इसका मतलब उसने सारे बिल जो हैं वो पे कर दिए हैं। इसी तरह भूपेश दा ने 4570 रुपया भेजा है और उसका टोटल क्रेडिट जो है वो भी 4570 है। इसका मतलब उसने भी अपने सारे बिल जो हैं वो फाइनल कर दिए हैं। तो अब हम लोग चलेंगे Tally Prime में। Tally Prime में जाने के बाद आ जाएंगे सीधा गेटवे ऑफ टैली में और यहाँ जाएंगे वाउचर्स में। वाउचर्स में जाने के बाद हम लोग लेंगे Receipt Voucher और इसमें हमें एंट्री पास करनी है।
अभी यहाँ पे आपको एक बात समझनी होगी कि आपको चेक प्राप्त हुआ है और उसमें लिखा हुआ है अकाउंट पे। अकाउंट पे लिखने का मतलब है कि आपके पास भी कोई ना कोई बैंक होना चाहिए, तभी ये चेक वहां पे कैश होंगे। तो मान लेते हैं कि हमारे कंपनी के पास भी एक बैंक अकाउंट है, लेकिन हमने उसका लेजर अभी तक क्रिएट नहीं किया है। तो चलिए उसका लेजर क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ क्रिएट पे हम क्लिक कर रहे हैं। आप चाहें तो गेटवे ऑफ टैली से जाके क्रिएट पे क्लिक करके वहां से भी लेजर क्रिएट कर लेते हैं। मान लेते हैं हमारे पास जो बैंक है वो है State Bank of India. Enter press करते हुए आगे बढ़ेंगे और अंडर ग्रुप में लेंगे बैंक अकाउंट। फिर एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे, अकाउंट नंबर जो आपका रहे वो यहाँ पे आप टाइप कर दें, आईएफएससी कोड जो रहेगा वो टाइप कर दें। इसके बाद एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे, एड्रेस वगैरह जो है वो सारा कुछ फीड करने के बाद जीएसटीएन नंबर में आए और आपके बैंक का जो जीएसटीएन नंबर है वो यहाँ पे आप फीड कर दें। इससे क्या होगा कि किसी तरह की अगर सर्विस चार्जेस वगैरह ली जाती है और अगर वो रिफंडेबल है तो वहां पे उसका अलग से रिपोर्ट जनरेट होता रहेगा। तो यहाँ पे आप जीएसटीएन नंबर जरूर फीड कर दें। अब आ चुके हैं हम रिसिप्ट वाउचर में और यहाँ पे हमें क्रेडिट में लेना है सबसे पहले उस व्यक्ति का नाम जिसकी चेक की एंट्री हम लोग करने वाले हैं। तो पहला जो है वो है रंजन जनरल स्टोर का। तो यहाँ पे लेंगे Ranjan general store, enter press करेंगे। इसके बाद कितने अमाउंट का चेक आया हुआ है वो देख लेते हैं, चार हजार एक सौ चौहत्तर रुपये का। तो यहाँ लिखेंगे चार हजार एक सौ चौहत्तर, एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करते ही बिल एडजस्टमेंट का जो सीट है वो खुल के आ जाएगा और यहाँ पे पूछा जाएगा कि मेथड ऑफ एडजस्टमेंट क्या है। तो हम लोग लेंगे अगेंस्ट रेफरेंस, मतलब बिल के बदले हम लोग इसे एडजस्ट कर रहे हैं। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन बिल हमें नजर आ रहे हैं। इन सबको एक एक करके ले लेंगे क्योंकि टोटल बिल के बदले हमें चेक भेजा गया है। अगर मान लीजिए कम अमाउंट भेजा गया होता तो हम लोग कुछ बिल को छोड़ भी सकते थे। अब डेबिट में आएंगे, एंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पे अपने बैंक का जो लेजर हमने भी तैयार किया है उसे ले लेंगे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, क्योंकि यही हमारा डेबिट करेगा। फिर एंटर प्रेस करेंगे। अब यहाँ पूछेगा चेक डिटेल, तो चेक डिटेल में आगे बढ़ते हुए इंस्टॉलमेंट नंबर में आएंगे और इंस्टॉलमेंट नंबर जो है आपके चेक का वो आपको मिल जाएगा यहाँ पे। ये देखिए, ये है आपका इंस्टॉलमेंट नंबर, ये आपको वहां पे टाइप करना है। तो टाइप कर देते हैं जीरो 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 और वन जीरो। इसके बाद एंटर प्रेस करते हुए किस तारीख का चेक इश्यू किया गया है वो आप देख लें, किस तारीख का है, सेकेंड अप्रैल का। तो यहाँ पे हमने सेकेंड अप्रैल ले लिया। एंटर प्रेस करते हुए इसे सेव कर देंगे। अगर आप इसका रिसिप्ट भेजना चाहते हैं, मतलब इसका प्रिंट आउट अगर भेजना चाहते हैं पार्टी को, तो पेज अप कीजिए और पेज अप करने के बाद प्रिंट में जाइए। प्रिंट में जाने के बाद करंट में जाइए और यहाँ मैं प्रीव्यू दिखा देता हूँ। आप प्रिंट करेंगे, यहाँ प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे, जूम पे क्लिक करेंगे और आप देख सकते हैं कि हमारे सामने रिसिप्ट वाउचर की जो एंट्री है उसका प्रिंट नजर आने लगा है। किस किस बिल के अगेंस्ट में उसने अमाउंट दिया है वो यहाँ शो कर रहा है, कितना अमाउंट दिया है वो भी शो कर रहा है। तो आप इसे चाहें तो पार्टी को भेज सकते हैं, इसे जनरली नहीं भेजा जाता है, लेकिन अगर वो मांग ले तो आप दे सकते हैं। आप पेज डाउन करेंगे और अगले एंट्री में चलेंगे। अगले एंट्री किसकी है? अगली एंट्री है भूपेश दा स्टोर की। इसने चार हजार पाँच सौ सत्तर रुपये का चेक इशू किया है अगेंस्ट बिल नंबर two five N eight. तो हम लोग जाएंगे Tally Prime में और यहाँ क्रेडिट में लेंगे Bhupesh da store, enter press करेंगे। टोटल चार हजार पाँच सौ सत्तर रुपये का चेक है तो टाइप कर देंगे, फिर एंटर प्रेस करेंगे। अब यहाँ पे मेथड ऑफ एडजस्टमेंट में लेना है अगेंस्ट रेफरेंस और जो जो बिल के बदले अमाउंट रिसीव हुआ है उन बिल को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। तीनों बिल के बदले हमें अमाउंट रिसीव हुआ है तो तीनों को हम लोग सिलेक्ट करेंगे, एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे और डेबिट में आके फिर यहाँ पे अपने बैंक का जो लेजर है उसे लेंगे, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, और एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ते हुए यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट नंबर जो है वो डाल देंगे। कितना है देख लेते हैं, टेन ट्वेंटी फाइव, तो टाइप कर देंगे zero zero ten twenty five. Enter press करते हुए डेट डालेंगे, एंटर प्रेस करते हुए इसे सेव कर देंगे। कभी-कभी जब आपका कैपिटल रिसीव होता है तो उसे भी रिसिप्ट वाउचर में ही पास किया जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे चलिए हम लोग फिफ्टी थाउजेंड का कैपिटल रिसीव करते हैं, तो कैपिटल रिसीव करने के लिए हमें कैपिटल अकाउंट लेजर की भी आवश्यकता पड़ेगी। तो क्रिएट में जाएंगे और एंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे कैपिटल अकाउंट। एंटर प्रेस करते हुए अंडर ग्रुप में कैपिटल ही रखेंगे और फिर एंटर प्रेस करते हुए इसे सेव कर देंगे। अगर उसका जीएसटीएन नंबर वगैरह है तो फीड कर दें, नहीं है तो आगे बढ़ जाएं। और क्रेडिट कर रहा है कैपिटल अकाउंट कितने का, फिफ्टी थाउजेंड का, तो हमने फिफ्टी थाउजेंड डाला, एंटर प्रेस किया। रिसीव कौन कर रहा है, या तो आप बैंक में कैपिटल रिसीव करेंगे या तो फिर कैश में रिसीव करेंगे। मान लेते हैं कि हमने कैश में रिसीव किया तो यहाँ पे डेबिट में कैश लेंगे, अमाउंट रिसीव करेंगे और इसे सेव कर देंगे। अब कैपिटल रिसीव क्यों किया जाता है, तो कैपिटल एक्चुअली में पूंजी है। जब भी आप बिजनेस शुरू करते हैं तो पूंजी की आवश्यकता पड़ती है और अगर आपको कैपिटल कैश के द्वारा मिल रहा है तो आप रिसिप्ट वाउचर में उसकी एंट्री पास कर सकते हैं। तो इस वीडियो क्लास में आपने देखा कि रिसिप्ट वाउचर क्या है, कब उसकी एंट्री पास की जाती है और Bill Of Adjustment में किस तरह से किसी के पार्टी के बिल को एडजस्ट किया जाता है। आगे आने वाले वीडियो क्लासेस के लिए प्लीज चैनल को Subscribe कर लें, दोस्तों के साथ Share करें और वीडियो को Like करना ना भूलें। Bye, thank you.